हलो फ्रेंड्स तो आज मैं आप सभी को रिल्वे क्वाटर का टूर कराने जा रही हूँ तो ये मैंने वीडियो शूट किया था दिवाले की दिन तो यहां पे हमारा मेन गेट सबसे बाहर में जो है वो है तो मेन गेट पे मैंने एक रंगोली बिनाया था मेन गेट के बाद फिर हमें बहुत बड़ा गार्डन मिलता है इस्पेस जिसमें हम गार्डनिंग कर सकते हैं जैसी अंदर जाते हैं तो यह एक बरंडा वाला पोर्शन है मेरा जिसमें अप गाड़ी साइकल ही स सब गते हैं मैंने एक बाक्स रख दिया यहां पर उसके अंदर जैसे ही जाते हैं तो ये गेस्ट रूम टाइप का एक रूम है तो यहाँ पे मैंने बच्चों को बठाया था तो वो थोड़ा सा भी खराब हो गया है तो इस टाइप से मेरा गेस्ट रूम है यहाँ पे रेलवे क्वाटर का और ये बैट रूम है तो ये बी टाइप का क्वाटर है मीनी बी टाइप बोल सकते हैं क्योंकि इसमें हॉल नहीं दिया हुआ है सिफ दो रूम है कुछ इस टाइप से मैंने रूम को अपने डेकॉरेट किया है और फिर जैसी गेस्ट रूम से आगया आते है तो यहाँ भी एक चोटा सा बरंड़ा है ये यहीं तक बना हुआ था बरंड़ा कुछ इस टाइप का है चोटा सा उसके बाद ये पूजा रूम है तो पूजा रूम को मैंने कुछ इस तरह से डेकॉरेट किया है बहुत ज़्यादा मैं कर नहीं पाई हूँ समझ में नहीं आता है रेल्वी कोटर में कैसे डेकॉरेट करें और ये दिवाली की दिन मैंने इसमें पूजा किया था यहां पर कुछ इस टाइप से यहां पर कियाना चीटी लग जा रही थी तो इसलिए मैंने इसको ऐसे यहां पर रखा है कियों अब दिवाली का टाइम है तो कुछ काम की फा किचन दिख रहा होगा तो इसा मेरा कुछ कीचन है यहां पर और यह है बाद्रूम यह बैट्रूम और यह स्टोर रूम तो यह थोड़ा है साफ फैसा गंदा रहता है इस टाइप से कुछ इस डूड है का हमने भनन पाया अपने से तो यह कुछ कि आलबेकimeter로 में अक्छाल में घर की तरह हमें सारा समान लखना पड़ता है कुछ नों कुछ काम लगा रहता है एहलें कुछ रखना पड़ता है अपना प्रसndal यहां पर कुछ इस टाइब से आंगन है और आंगन में मैंने यहां पे पॉलाथीन लगा दिया इस पॉलाथीन के नेचे में बारिश होने के टाइम में यहां पे कपले डालती थी तो दीख रहाता है और ट्वालेट वहां पे बाहर में है तो कुछ इस टाइप का पीछे का आंगन है कि अ कि मेरा पहला वाला क्वार्टर चो था वह टाइप स्र कथा तो वहां पर बहुत कम ह खाटाइज में इंज्औयमेंट रहे अचछे हो जाते हैं family हो जाती हैं सब एक साध दिवाली हो ली सब सेलिवरेट करते हैं तो बहुत ही मज़ा लगता है सारे festival में तो यहां पर मेरा बेटा भी बहुत enjoy किया चलिए आप लोको मेरा quarter कैसा लगा बताएगा जरूर